हेलो।
यहाँ से यहाँ पर नंबर आएगा, उससे पता चलता है कितने लोग हैं जो देख रहे हैं। और यहाँ पे कमेंट आएगा।
हेलो। अ, मुझे लगता है कि शुरू कर देना चाहिए। संभवतः मैं नेट से जुड़ गया हूँ और जितने भी लोग फ़िलहाल उपस्थित हैं उन सभी को मेरा नमस्कार। दरअसल अर्पण जी से कुछ दिनों पहले जब बातचीत हो रही थी निर्मल जी के ऊपर उन्होंने लगातार काम शुरू किया था, तो बातों ही बातों में उन्होंने मुझसे भी कहा कि एक किसी भी तरह से उसमें पार्टिसिपेशन के लिए, निर्मल जी के ऊपर पार्टिसिपेशन के लिए। अब यह मुझे बहुत समझ में नहीं आ रहा था कि मैं किस तरह से पार्टिसिपेट करूँ, क्योंकि बोलना मेरे लिए थोड़ा सा मुश्किल काम है। फिर भी वर्ष उन्नीस सौ तिरासी की बात है, जब निर्मल जी के साथ आ, हम बस्तर गए थे। और लगभग पंद्रह दिनों का यह की यह यात्रा थी और बस्तर जाने के पीछे जो कारण था वो यह था कि भोपाल में भारत भवन में रंगमंडल के पूरे ग्रुप को, उसमें जितने भी रंगकर्मी काम करते थे वे और उसके निदेशक वगैरह सभी लोग बस्तर की यात्रा करना चाहते थे। और ये यात्रा इसलिए की जानी ज़रूरी थी कि जो मध्य प्रदेश के रंगकर्मी, अधिकांश रंगकर्मी जो रंगमंडल में थे वे और मध्य प्रदेश के थे, उनका मध्य प्रदेश की संस्कृति, समाज और बाकी प्रतिदिन के जो दैनिक दिनचर्याएँ होती हैं उनसे <clears throat> उनका साबका हो। एक तरह से यह एक सांस्कृतिक यात्रा थी।
ये ठंड के आखिरी दिन थे और गर्मियों की लगभग शुरुआत का समय था जब यह यात्रा पे, इस यात्रा पे हम लोग गए थे। जिस दिन मैं भोपाल किसी और जगह की यात्रा से आया हुआ था, उसी दिन जो जहाँ पर मैं नौकरी करता था आदिवासी लोक कला परिषद में, उसके सचिव एस जी खिरवड़कर, जिसे भाऊ साहब के नाम से जाना जाता है, उन्होंने कहा कि आपको आज ही बस्तर जाना है। चूँकि मैं आज, चूँकि मैं उसी दिन आया था और सुबह के समय और 11-12 बजे तक मैं ऑफिस ही आया था और तुरंत मैं यात्रा के रूप में जाने के लिए तैयार नहीं था। ज़ाहिर है, स्वाभाविक है, अपने उस के उस समय के उम्र के हिसाब से भी मैंने लगभग मना किया कि मैं आज ही आया हूँ और आज ही ऐसी कौन सी ज़रूरत है। जब उन्हें लगा कि शायद मैं नहीं जाना चाहता और नहीं जा, जाऊँगा, तो उन्होंने एक नोट शीट मेरे पास भिजवाई। वह नोट शीट जो ऑफिस में प्रचलन में होता है, वह रंगमंडल भारत भवन की नस्ती थी और रंगमंडल की ओर से कारंत जी ने एक नस्ती अशोक वाजपेयी जी, जो तत्कालीन सचिव थे और भारत भवन के न्यासी सचिव भी थे, जो प्रख्यात कवि हैं, उन्हें उन्होंने भेजी थी कि बस्तर यात्रा के दौरान नवल शुक्ल को रंगमंडल की के ग्रुप के साथ जाने के लिए अनुमति दी जाए और उनसे अनुरोध किया जाए। उस पे अशोक जी ने तीन चार लाइनों की एक टीप लिखी थी और इस उन्होंने ये लिखा था कि चूँकि उस भूभाग से, उस अंचल से, उन जगहों से आप परिचित हैं और रंगमंडल इन कारणों से जा रहा है, तो आपका जाना वहाँ पे उचित होगा, इसलिए आप उनके साथ जाने की तैयारी करें। <laughs> यह बात शुरू में नहीं बताई गई थी। जब मैंने मना किया तब यह कहा गया, ये नस्ती मुझे दी गई। जाहिर है कि ऐसी स्थिति में कोई भी आदमी जाना चाहेगा और यह एक बहुत दुर्लभ संयोग था, क्योंकि उसमें यह भी लिखा हुआ था कि रंगमंडल के अतिरिक्त जो उसमें तीन लोग हैं, उसमें निर्मल वर्मा, ज्योति भाई, ज्योति भट्ट और मैं, तीन लोग जो हैं रंगमंडल से बाहर के लोग हैं <clears throat> जो इस यात्रा के साथ जाएंगे। यह भी काफ़ी सुखद था, यह जानना भी काफ़ी सुखद था कि साथ में निर्मल जी होंगे और ज्योति भाई जो गुजरात के रहने वाले हैं और बहुत बड़े फोटोग्राफर हैं, वे साथ में होंगे।
हम लोग छत्तीसगढ़ एक्सप्रेस जो बिलासपुर तक जाती थी भोपाल होते हुए, शाम के समय हम लोग छत्तीसगढ़ एक्सप्रेस पे बैठे, द्वितीय श्रेणी पे। उसमें प्रथम श्रेणी या एसी पे यात्राएँ करना संस्कृति में के में नहीं था, प्रचलन में नहीं था। और ख़ास तौर से कारंत जी जो रंगमंडल के निदेशक थे, उनके साथ यह बात थी कि आप जनता के साथ, सामान्य लोगों के साथ जितना जुड़ें और उन लोगों के बीच जितना रहें, वह ज़्यादा श्रेयस्कर है। इस कारण वह द्वितीय श्रेणी की सभी की यात्रा थी। यह ज़रूर था कि आरक्षण, आरक्षित सीट थी सबकी। निर्मल जी, ज्योति भट्ट और मैं लगभग तीनों की सीट आसपास ही थी, एक ही कूपे में कूपे में थी। और उसके रंगमंडल में जो निर्मल जी के साथ जो इस यात्रा के समय जो रंगमंडल के बहुत सारे लोग थे, रंगकर्मी, जो उस समय भी इस्टेब्लिश रंगकर्म और रंगकर्मी के रूप में जाने जाते थे, उस समय रंगमंडल की बहुत ख्याति हो गई थी कुछ ही वर्षों में, साल डेढ़ साल के अंतर ही, जो पूरे देश में अपने नाटकों को लेकर जाता था। उसमें जो रंगमंडल के लोग थे उसमें अलख जी थे, अलख नंदन जी, जो प्रख्यात रंगकर्मी हैं, रहे हैं, अब हमारे बीच में नहीं हैं, वे थे। उनके अलावा आलोक चटर्जी, आलोपी वर्मा, सुरेश भारद्वाज, जयंत देशमुख, राजकुमार कामले, मांगीलाल शर्मा, कमल जैन, राजकमल नायक, द्वारका प्रसाद, अमर सिंह, होल्ला, शरद शबल, वकार फारूकी और जावेद भाई थे। ये सभी नाम जो हैं रंगकर्मियों के बीच आज बहुत अच्छे से जाने जाते हैं। <clears throat> ये सभी लोग उस समय 20-25 के उम्र के आसपास थे, जावेद भाई और अलख जी को छोड़कर। अलख जी उस समय रंगमंडल के उपनिदेशक हुआ करते थे। बाकी हम सब 20-25 के उम्र के लगभग थे, 20, 25, 30 इसी के उम्र के लोग थे और लगभग सभी लोग बहुत ही ऊर्जा से भरे हुए लोग थे और उन जगहों को जानना चाहते थे, नई जगहों को जानना चाहते थे, नई चीज़ों के साथ जुड़ना चाहते थे। रंग उस ग्रुप में महिला रंगकर्मी भी थी, शोभा, आभा, श्रीमती चंद्रा जी, सरोज शर्मा और उसी समय लगभग उसी समय दिल्ली से या लखनऊ से जो भी जहाँ से भी आप कहें आई हुई थी विभा मिश्रा, वे भी साथ में थी। अन्य भी बहुत सारे लोग थे जिनका नाम अभी मुझे याद नहीं आ रहा है, <clears throat> फ्लो में याद नहीं आ रहा है, लेकिन वो लगभग पूरा ग्रुप था, उसमें हुल्ला भी थे। शाम को जब हम लोग यहाँ से चले तो छत्तीसगढ़ एक्सप्रेस से, तो निर्मल जी ने बीच में ही जब बातचीत शुरू की तो उस समय एक एक किताब आई थी डॉम मॉरिस की, एंसवर्ड बाय फ्लूट्स, <clears throat> जो मध्य प्रदेश के जनसंपर्क विभाग से प्रकाशित हुई थी और डॉम मॉरिस जो विख्यात लेखक हैं, उन्होंने मध्य प्रदेश की आदिवासी और लोक संस्कृति पर एक किताब लिखी थी, एंसवर्ड बाय फ्लूट्स। इस किताब को निर्मल जी ने पढ़ा था और सबसे पहले जब उनसे मेरी चर्चा शुरू हुई तो इस पुस्तक के साथ ही शुरू हुई, क्योंकि उसमें बस्तर के भी अंश थे, बस्तर की यात्रा के भी, जो डॉम मॉरिस ने बस्तर को जिस तरह से अपनी निगाह से देखा था उसके अंश भी थे और उसके कारण निर्मल जी काफ़ी उत्सुक थे बस्तर को लेकर, खासतौर से डॉम मॉरिस के लिखे हुए को लेकर। <clears throat> जब उनसे यह चर्चा शुरू हुई तो हमने कहा कि हाँ, वो बहुत अच्छी किताब है और मध्य प्रदेश की जनजातीय संस्कृति और आदिवासी संस्कृति और लोक संस्कृति को लेकर और बाकी भी जो मध्य प्रदेश को जिस तरह से अपना चेहरा बाहर दिखाना चाहिए एक सांस्कृतिक साहित्यिक रूप से, उस चेहरे के रूप में ऐसी किताब इसके पहले नहीं मैं, मेरे देखने में नहीं आई है, होगी ज़रूर, हो सकता है। इस इस डॉम मॉरिस की इस किताब के समय जनसंपर्क के उस समय धकट साहब हुआ करते थे, जो उस यात्रा के दौरान लगातार थे, और सुदीप बनर्जी वहाँ पे कवि नाटककार सुदीप बनर्जी जो जनसंपर्क के सचिव हुआ करते थे। उसके कुछ कुछ अंशों के बारे में जब चर्चा होती रही तो निर्मल जी ने कहा कि आप इससे कितना इत्तेफाक रखते हैं? हमने कहा कि पूरी तरह इत्तेफाक रखता हूँ, क्योंकि देखने की एक दृष्टि है और लोग अपनी संस्कृति और साहित्य को और अपने ऐसी जगहों को किस तरह से देखें, किस तरह से जानें, कितनी संवेदनशीलता उसके प्रति प्रकट करें, कितनी विनम्रता हो, यह देखने की दृष्टि है जो बहुत ही अच्छी है। और भाषा तो उनकी खैर किसी तरह से कोई कुछ कह ही नहीं सकता कि कितनी अच्छी भाषा है।
फिर वे पिन पॉइंट हुए कि बस्तर के बारे में जो उन्होंने लिखा है उसके बारे में। हमने कहा कि चीज़ें ठीक हैं, अच्छी हैं, कुछ तथ्य जो हैं उसमें ज़रूर कुछ ठीक नहीं है। तो उन्होंने इस पे आपत्ति ली कि ऐसा संभव नहीं है, डॉम मॉरिस के लिखे हुए में तथ्यों में आ, कोई दिक्कत हो, फेरबदल हो, ऐसा संभव नहीं है। <clears throat> हमने कहा कि उदाहरण के लिए सिर्फ़ एक चीज़ मैं बता रहा हूँ जो आपको जब हम नारायणपुर जाएँगे, पहुँचेंगे तो वहाँ पे आपको दिखाऊँगा भी कि उन्होंने सर्किट हाउस में एक अंश है जिसमें वे सर्किट हाउस में है डॉम मॉरिस, और उन्हें नारायणपुर में जो दूर कहीं जो जो उन्होंने कहा है कि नारायण सर्किट हाउस के करीब ही जो मड़ई चल रही है उसकी आवाज़ें यहाँ तक आ रही हैं। तो हमने कहा कि जैसे ये तथ्य एक है जो कि सर्किट हाउस के वह बगल में नहीं है, सर्किट हाउस से लगभग तीन किलोमीटर की दूरी पे है और उसके बीच में शहर है, शहर है, तालाब है, जंगल है और एक खाली जगह है फिर जहाँ पे वह मड़ई हुआ करती है। तो ऐसी ऐसी कुछ चीज़ें जो हैं उसमें ज़रूर कमियाँ हैं, लेकिन उन कमियों के कारण उनके लिखे हुए या कहे हुए में कोई अंतर नहीं है। निर्मल जी इससे थोड़े से चमत्कृत हुए। उन्होंने कहा कि ज़रूर मैं सर्किट हाउस से उस जगह को ज़रूर देखूँगा। <clears throat> बहरहाल हम लोग सुबह के समय पहुँचे रायपुर। रायपुर में एक धर्मशाला में सभी के रुकने का इंतज़ाम था, तैयार होने का, नहाने का, स्नान करने का, जिसमें निर्मल जी का भी और हम सभी का भी था। ऐसा नहीं था कि रंगकर्मियों के लिए जो वहाँ पे हैं अलग और जो एक निर्मल जी जैसे विशिष्ट व्यक्ति हैं उनके लिए कोई एक अलग जगह है। वहाँ पे स्नान करते समय रा, राजकुमार कामले की एक याद इस बीच आ रही है। सभी लोग सुबह के समय नहा रहे थे और एक धर्मशाला का एक बड़ा प्रांगण था और सब लोग तैयार हो रहे थे और काफ़ी उसमें तेज़ी दिखा रहे थे क्योंकि एक खास समय के बाद बस्तर की यात्रा रायपुर से करनी थी। राज कामले ने कहा कि नवल भाई आप स्नान नहीं कर रहे हैं। हमने कहा कि अभी करता हूँ, थोड़ी देर से करता हूँ। उसने कहा कि मुझे भी इच्छा हो रही है कि मैं भी स्नान कर लूँ।
खैर वो गया और जहाँ पे सामने खा वो जो खाली एक बड़ा प्रांगण जो धर्मशाला में आमतौर पे होता है और कई जगह नल लगे होते हैं, उसमें से एक नल में एक उंगली नल खोला और एक उंगली उसने जो है नल के नीचे रखा, उससे अपने हाथों में और पैरों में निशान बनाया और वहाँ से नीचे उस निशान के नीचे ये निशान बनाया और यहाँ से नीचे नीचे की ओर धोया, धोकर आया और बोला कि मैंने कहा कि बस हाथ पैर धोए, पूरा स्नान नहीं किए। तो उसने कहा कि नवल भाई यहाँ का पानी बहुत गीला गीला सा है। <laughs> तो उस समय रंगमंडल में ऐसे लोग थे, इस तरह के लोग थे जो हर जगह कहीं ना कहीं कोई एक क्रिएटिविटी की चीज़ें, एक सृजनात्मक चीज़ें, एक अनोखी चीज़ें, एक नायाब चीज़ें, ऐसे जो हैं वो बात करते थे। वो इस उस ग्रुप की खासियत थी, उस ग्रुप की बाउंडिंग भी थी और वे सब एक दूसरे से जुड़े हुए थे। बहरहाल हम लोग रायपुर से जगदलपुर की यात्रा के लिए निकले एक बस से, और उस बस से जाने के बाद जो बहुत सारी जगहों पे हम लोग गए, जैसे कोई बाजार, गोटुल की जगहें जो बस्तर की सांस्कृतिक परंपरा में बहुत मुख्य भूमिका निभाती हैं, मंदिरों और स्थापत्य की जगहों पे, ऐसे तमाम जगहों पे गए। निर्मल जी की एक खास बात उसमें ये है कि याद आ रही है कि सबसे पहले जब जगदलपुर में पहले ही पहली ही रात के बाद की पहली सुबह सात साढ़े सात बजे के लगभग शायद शरद या किसी कोई और ने कहा कि निर्मल जी आपको बुला रहे हैं। हम निर्मल जी के पास पहुंचे तो निर्मल जी उस समय तैयार थे। तैयार सब लोग हो रहे थे, लेकिन निर्मल जी जिस तरह से तैयार थे वह बिल्कुल ही अनोखा था, क्योंकि उतनी सुबह में हमेशा की तरह जो उनका एक उनकी एक खास वेशभूषा थी और पैंट शर्ट बेल्ट, तो पैंट शर्ट बेल्ट जूता पहने हुए निर्मल जी तैयार थे। सामने एक टेबल थी और वहाँ पर वो बैठे हुए इंतजार कर रहे थे। उन्होंने आते ही कहा कि नवल जी आइए आइए। ये उन्होंने एक नक्शा खोला, जो एक नक्शा बस्तर का था और एक नक्शा मध्य प्रदेश का था उनके पास। उन्होंने बस्तर का नक्शा खोला और उन्होंने कहा कि अभी हम कहाँ हैं? तो हमने नक्शे की ओर नहीं देखा, हमने कहा कि अभी हम कोंडा गांव में हैं।
कोंडा गाँव या जगदलपुर, दोनों में से कोई एक जगह थी, अभी ठीक से याद नहीं आ रहा है कि वहाँ पे हैं। उन्होंने कहा कि नहीं नहीं, वह तो हमें पता है कि हम वहाँ हैं, नक्शे में वो जगह कहाँ है ये बताएँ। खैर, नक्शे में वो जगह उन्हें बताया। फिर नक्शे के साथ ही उन्होंने बताया कि किस किस दिन कहाँ कहाँ जाना है, उन जगहों को उन्होंने पॉइंट आउट किया और उन जगहों के बारे में देखा। ये मेरे लिए आ, किसी लेखक के साथ या मेरे इस तरह की बात पहली बात थी मेरे लिए, मेरी जानकारी के लिए, क्योंकि हम अनेक बार बस्तर उसके पहले हम जा चुके थे अपने काम से, लेकिन कभी हमने नक्शे की ओर ध्यान नहीं दिया था कि हमें एक नक्शा साथ में रखना चाहिए। और उस दिन के बाद से, निर्मल जी के उस दिन के बाद से जो उस पर काफ़ी नक्शे को लेकर उन्होंने बातचीत की और नक्शे के बारे में जिस तरह से बातचीत उन्होंने की वो लगभग सबको मालूम है कि नक्शा क्यों होना चाहिए, क्यों देखना चाहिए, किस तरह होना चाहिए और उससे क्या तथ्यात्मक चीज़ें सामने आती हैं, वो सभी को पता है। वही चीज बातें निर्मल जी ने भी की, लेकिन वह भी उस दिन से वह भी एक मेरा हिस्सा हुआ कि जब कभी कहीं आप जाते हैं तो वहाँ के उस जगह के भूगोल को अपने पैरों से, अपनी आँखों से देखने के पहले, ये निर्मल जी के शब्द हैं कि वहाँ के भूगोल को वहाँ के अपने पैरों, अपनी आँखों से देखने के पहले नक्शे पे ज़रूर देखना चाहिए कि हम नक्शे के कितने भाग को, कितनी जगहों को और कितने अंश अंश को देखते हुए उस जगह को देख रहे हैं और कितनी जगहें हमसे छूट रही हैं। तो हमारा देखा हुआ जो है, यदि हम कहीं जाते हैं तो कह, कहने के लिए तो यह होता है कि हमने वह जगह देखी, हम वहाँ पे गए, लेकिन हम उसके एक अंश को देखते हैं और एक अंश के माध्यम से ही अपनी प्रतिक्रियाओं और अपनी अंतरक्रियाओं के साथ उन तमाम चीज़ों को देखते हैं। उसमें हमारा देखा हुआ कई बार जो है बिल्कुल ठीक वही नहीं होता जो हम देखते हैं, बल्कि जो हम सोचते हैं वह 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 प्रतिक्रियाएँ, वो संवेदनाएँ हमारे भीतर जो है जन्म लेती हैं। उन्होंने कहा कि इस तरह से देखना जो है उस एक भूभाग को देखना तो ठीक है, वहाँ के लोगों को देखना तो ठीक है, लेकिन तथ्यात्मक रूप से देखने में इसमें एक कमी आती है कि आप एक जगह को देखकर एक पूरी जगहों को के बारे में बात करने लगते हैं। इसीलिए देखना जो है हर आदमी का देख एक देखना हमेशा बचा होता है और उस आदमी के का, कारण वह आदमी जो देखा हुआ है, जो बता रहा है, उसके बताए हुए में बहुत सारा देखना जो है हमेशा बचा होता है।
और यह बचा हुआ जो है, देखना बचा हुआ है, जो अंतरक्रियाएँ देखने के कारण और संवेदनाएँ हर बार आदमी के पास आती हैं, समय के अंतराल के कारण भी और अन्य कारणों से भी। वहीं वहीं पे जो है जीवन होता है, वहीं रचनात्मकता होती है, वहीं क्रिएटिविटी होती है, वहीं पे किसी आदमी का प्रवेश होता है, जो वह अपने ढंग से प्रवेश करता है और बाकी चीज़ें उसके लिए सिर्फ एक संदर्भ होती हैं। बहरहाल उनके देखने को लेकर जब ये बात हो रही है तो उनके देखने में बहुत एक तो एक तो निर्मल जी की आँखें जो हैं जब कोई चीज़ देखते थे या किसी से बात करते थे तो थोड़ी देर के लिए काफ़ी झपकती थी और ऐसा लगता था कि जैसे बार-बार वे आँखों को और खोल के खोलना चाहते हैं और देखना चाहते हैं। और जब वह ऐसा देखना चाहते हैं तो उनकी आँखों में जितना पुतलियों का काला रंग होता था, उतना ही बड़ा, उतना ही ज़्यादा सफ़ेद रंग भी होना, होता चला जाता था। और फिर उनकी उस समय उस उनके भीतर कुछ क्रियाएँ होती थी, देखने की जो क्रियाएँ होती थी, जो हर आदमी के पास होती हैं देखने को, यदि वह देखने को अनुभूत करता है तो। पर वे इतने अनुभूति संपन्न थे और इतने थे और इतने संवेदन संवेदना से देखते थे कि जब वह इस तरह से देखते थे चीज़ों को तो ठहर ठहर कर उनकी पलकें झपकती थी। ऐसा लगता था जैसे वे आ, उनकी पलकें अनायास नहीं झपक रही हों, वे खुद अपनी पलकों को झपका रहे हैं और पलकों को उठा रहे हैं। आमतौर पर मनुष्यों की पलकें जो हैं अपनी एक गति के साथ लगातार झपकती रहती हैं, लेकिन वे जब किसी चीज़ को देखते थे तो देखते हुए ठिठक जाते थे। वे देखते हुए ठिठक कर चीज़ों को देखते थे और उस समय जो एक दृश्य उनके सामने होता था और दृश्य में जो भी चीज़ें चलती रहती थीं, जो भी घटित हो रही होती थीं, उसे उस उसको देख उसका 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 देखना एक ऊपरी परत पे होता था, दृश्य के स्तर पे, दृश्य के ऊपरी सतह से देखते थे। और जैसे ही उस दृश्य की सतह के दृश्य के साथ और उसकी सतह के साथ उस दृश्य में जो चीज़ें आ रही हैं, जा रही हैं, घट रही हैं, उसके साथ कहीं पर किसी चीज़ के साथ जुड़ते थे तो उनका ठिठकना थोड़ा सा और ज़्यादा हो जाता था। और फिर उस दृश्य के वे कई तलों को देखते थे, कई सतहों को देखते थे और किसी एक सतह पर खड़े होकर जो है अपने एक खास उनकी मुद्रा हुआ करती थी। जो उन्हें देखने पे आदमी जान जाता था कि अभी वे कहीं किसी एक खास जगह पर पहुँच गए हैं इन चीज़ों को देखते हुए। और उसके उस उसके देख उसके देखने में मगन है या विभोर हैं या संलग्न है, ऐसा लगता था। इस तरह का देखना जो है लेखकों में मैंने बहुत कम लोगों के साथ देखा। चित्रकारों में इस तरह का देखना स्वामीनाथन के साथ देखा। स्वामी एक टक देखते थे, किसी भी चीज़ों को एक टक देखते थे, और जब जी एक तक टक यहाँ पे जिस चीज़ को देखते थे उसमें से किसी एक के, किसी एक जगह पर फोकस करके देखते थे, वहाँ से बाकी दृश्यों को हटा कर देखते थे। निर्मल जी पूरे दृश्यों के साथ पूरे दृश्य को देखते थे और उस दृश्य में अपने लिए कोई एक चीज़ ढूंढते थे, खोजते थे। यह यह जो देखना है, या यह यह मेरा यह जो जानना है निर्मल जी के बारे में, उनके साथ उस बस्तर की यात्रा में रहते हुए, देखते हुए, उनको महसूस करते हुए, ऑब्जर्व करते हुए यह जानना है। आ, मेरा जानना या मेरा यह कहना गलत भी हो सकता है। दूसरे का देखना, उनका जानना कुछ अलग हो सकता है, लेकिन जिस तरह से मैंने उन्हें देखा, ज़ाहिर है मैं उन्हें उसी तरह से बताऊंगा और देखूंगा। और इसलिए भी मैं अपने देखे हुए के प्रति थोड़ा-सा ज़्यादा विश्वास भरा हूँ, क्योंकि इस तरह की छोटी-छोटी बातों को वहाँ पर बात करने के लिए और कुछ होता क्या था बस्तर की यात्रा में। जब इन छोटी-छोटी बातों को हम निर्मल जी के साथ बात करते थे, शेयर करते थे, तो वे अचंभित होकर और काफ़ी काफ़ी अपने आप में अंदर जाकर उस चीज़ को सुनते थे और फिर एक अलग निगाह से सामने देखते थे जहाँ पर मैं होता था। आ, सामने अलग निगाह से देखना उनका भी एक विशिष्ट गुण हुआ था। अचानक वे सामने देखते देखते किसी एक चीज़ को एक अलग निगाह से, जैसे पहली बार आँखें खोल के देख रहे हों, उस तरह से वे देखते थे। तो निर्मल जी का देखना जो है वो किसी उस तरह से होता था जैसे कोई व्यक्ति किसी एक शब्द या किसी एक वाक्य के पास रुक जाता है, ठहर जाता है और काफ़ी देर तक उस शब्द या वाक्य के पास एक लेखक रुका रहता है। ठीक उसी तरह निर्मल जी का दृश्यों को और दृश्यों के भीतर सामने जो घटित हो रही हैं उनको उनको देखना हुआ करता था। यह मुझे ऐसा लगता है।
वे देखते समय चीज़ों को बहुत उद्वेलित हो जाते थे। कई बार उनमें बहुत उष्मा और ताप महसूस होता था। कई बार वे इस समय कुछ बोलना चाहते थे और बोलते बोलते रुक जाते थे। और बोलते हुए रुक जाने को, उनके बोलते हुए के रुक जाने को जब कोई दूसरा या मेरे द्वारा या किसी दूसरे द्वारा देखा जाता था तो वे उसे समझने के अंदाज में ही उस देखते थे कि हाँ तुम यह समझ रहे हो कि मैं यहाँ पे ठिठक गया हूँ या रुक गया हूँ वह एक तरह से सही समझना है। निर्मल जी के देखने में संबंधों की बहुत कोमलता रही है। वे मन की अतल गहराइयों से चीज़ों को देखते रहे हैं। और उनके देखने में एक विकलता भी रही है, एक खामोशी रही है। मन स्थितियों के भीतर जाकर देखना रहा है, खामोशियों को भी भीतर जाकर देखना रहा है। दूसरे की खामोशी में, अपनी उनकी खुद की खामोशी में, या जो भी सामने है उसके उसके स्थिर समय में जो एक खामोशी है उस तत्व को वे अक्सर पकड़ते थे। और उस खामोशी को पकड़ने में बहुत सारी हलचलें हैं, थीं व्यक्तियों के बीच में या लोगों के बीच में या सामने के दृश्य के बीच में या किसी एक कमरे के बीच में है या किसी जगह एक बैठे हुए हैं या चल रहे हैं। तो बहुत सारी चीज़ों को, हलचलों को छोड़कर किसी एक मनस्थिति के भीतर जो है उसके भीतर की खामोशी को भी देखते थे। और ये गुण जो है उनके देखने का यह गुण उनके रचना संसार में भी है, उनकी कहानियों में भी है, उनके उपन्यासों में भी है, उनके संस्मरणों में भी है। बीच में मैं एक थोड़ी सी जगह अपनी बदल रहा हूँ। निर्मल जी के साथ बस्तर जाने के पहले मेरी एक भोपाल में एक दो बार ही मुलाकात हुई थी और न्यू मार्केट जो जहाँ पर वो प्रोसेस कॉलोनी के घर में, रविंद्र भवन के सामने जिस घर में वे <coughs> रहते थे, वहाँ से न्यू मार्केट की दूरी लगभग एक डेढ़ किलोमीटर है। अक्सर हम उन्हें चार बजे के आसपास, हफ़्ते में एक दिन, दो दिन, क्योंकि उस समय हम लोग चाय पीने निकलते थे अपने ऑफ़िस से तो देखते थे कि निर्मल जी न्यू मार्केट से अकेले न्यू मार्केट की जो ढाल है, जो भोपाल के न्यू मार्केट की जो ढाल है जहाँ से जहाँ से हम पुराने भोपाल की ओर जाते हैं उस ढाल पे पे उतरते हुए, चलते हुए, फुटपाथ पर अकेले चलते हुए दिखते थे। और उस समय हम यही सोचते थे कि यह वह कलाकार है, वह लेखक है, वह आदमी है, वह विभूति है। इस एक तरह से आप देखिए कि निर्मल जी अपने बिल्कुल युवावस्था में ही एक बेहद प्रतिभावान और बड़े रचनाकार के रूप में स्थापित हो चुके थे। उस समय के सबसे बड़े आलोचक और आज के भी नामवर सिंह ने <coughs> उनकी कहानियों की भूरी भूरी प्रशंसा की थी और हम्म, तमाम कहानीकारों के बीच में से जो कुछ नाम थे उनमें से एक नाम वो निर्मल जी का लेते थे। वो निर्मल जी जो हैं जो और उसके पहले जब हम भोपाल आए थे उसके पहले हम चिगड़ों की चांदनी वगैरह जो किताबें हैं उनकी पढ़ चुके थे और भोपाल में उस समय जो सबसे अधिक उस समय उनका प्रचलित, उनकी प्रचलित किताब थी उस समय की जो लगभग नई ही आई थी, कला का जोखिम, जिसमें ढेर सारे आलेख थे। और उन आलेखों को पढ़ने के बाद ही उनकी विचारशीलता के बारे में, भारतीयता के बारे में और भारतीयता के साथ पश्चिमी संस्कृति के बारे में, यहाँ की कलाओं के बारे में और यहाँ की संस्कृति के बारे में बहुत सारे प्रश्न थे और उनके बहुत सारे प्रश्नों के समाधान भी थे और बहुत सारे प्रश्नों से को जानने और देखने के तरीके भी उन निबंधों में थे। और कला के जोखिम में बार बार एक शब्द आता है उनके आलेखों में पिछले दिनों। तो भोपाल के लेखकों के बीच में पिछले दिनों जब भी एक चर्चित शब्द हुआ करता था, चर्चित शब्द युग्म हुआ करता था, उससे आदमी यह समझ जाता था कि किसके बारे में बात हो रही है, यानी निर्मल जी के बारे में बात हो रही है। तो खैर, चेकोस्लोवाकिया, प्राग, वियना आदि जगहों पे घूमा हुआ, रहा हुआ, स्कॉलरशिप के दौरान रहा हुआ और काम किया हुआ आदमी, जो एक बड़ा साहित्यकार था, वह उन्नीस सौ तिरासी के समय में एक आदिवासी संस्कृति से मिलने के लिए बस्तर की यात्रा कर रहा था, जिसमें बहुत सारे लोग थे, रंगमंडल की पूरी टीम थी, हम थे, ज्योति भाई थे। एक घटना मुझे याद आ रही है, गढ़ बंगाल की घटना है। गढ़ बंगाल एक गांव का नाम है जो नारायणपुर के करीब है। वहां पर घोटुल में, जो घोटुल वह जगह होता, घोटुल वह जगह उसे कहते हैं जो हर गांव में एक घोटुल नाम की एक जगह हुआ करती थी, जो युवाओं की जगह हुआ करती थी, जिसके बारे में काफ़ी गलत ढंग से बातें की गई हैं। जैसे ही वह युवाओं का कोई मिलन स्थल हो, ऐसी इस तरह की बातें की गई हैं, जबकि ऐसा नहीं है। घोटुल जो है किसी भी गांव का, बस्तर के किसी भी गांव का की रीढ़ हुआ कर, रीढ़ जैसी जगह है, जहाँ पे बच्चे से लेकर युवा तक या शादी के पहले तक के लड़के लड़कियां, <clears throat> हर घर के लड़के लड़कियां जो एक दूसरे के भाई बंधु बहन माता भी होते हैं और रिश्ते में भी अन, अन, अन्य रिश्ते होते हैं, वे सब जो है घोटुल में रहते हैं। वह एक एक बड़ी सांस्कृतिक इकाई है घोटुल बस्तर की, जो अभी भी है, कहीं कुछ जगहों पे होगी ही। बस घोटुल एक ऐसी जगह है जिसके कारण बस्तर के गांव जो हैं कर्जदारों के चंगुल में नहीं रहे। शादी विवाह से लेकर मृत्यु तक के सभी काम उनके साथ होते रहे, <clears throat> घोटुल के लड़कों के द्वारा किए जाते रहे। सभी सूचनाएं आसपास के गांव में उनके द्वारा दी जाती रहीं। जहां पर रोज जो है अपने अपने घरों से खाना खाकर पाँच छः साल के बच्चे से लेकर बड़े तक आते हैं और हर शाम जो है वहाँ आग जलाई जाती है। हर शाम वहाँ पे वाद्य बजाए जाते हैं, गीत गाए जाते हैं, नृत्य होता है। और ऐसी एक सांस्कृतिक इकाई और और जो लड़के और लड़कियां हैं वो ट्रेंड होते हैं अपनी सांस्कृतिक परंपराओं के साथ, अपने वाद्यों के साथ। उस जगह पे एक कार्यक्रम था जहाँ पर सभी लोग थे। <clears throat> शाम होती चली जा रही थी, फिर अंधेरा होने लगा था।
हम लोगों को उस समय ये सबको लग रहा था कि यहाँ से जल्दी ही एक, चूँकि हमको एक नृत्य देखना है, एक वाद्य देखना है और उन लोगों को नृत्य करते या वाद्य करते हुए दिखाना है तो एक तरह से सांस्कृतिक जानकारियाँ लेनी है आमने सामने। वह जल्दी ही शुरू हो और जल्दी ही हम लोग जाएँ। पर बस्तर तो अपने समय से चलता था और चलता रहा है। वहाँ के लोग भी जो हैं अपने उनका समय एक अलग समय है और हमारा समय जो है, समय के साथ चलना जो है हमारे पास एक अलग ढंग से है और समय के साथ रहना बस्तर के लोगों के पास एक अलग ढंग से है। हम समय के साथ चलने की कोशिश करते हैं, वे समय के साथ रहने की कोशिश करते हैं। आ, समय के साथ रहने की इस बात को भी निर्मल जी ने ही जब काफ़ी देर तक <clears throat> लोग नहीं आए <clears throat> या दो चार लोग आए, शुरू में कोई घोटुल को झाड़ने के लिए आया आया, झाड़ू दिया, साफ़ सफ़ाई की और चला गया। फिर किसी, कोई आया और आग वहाँ पे लकड़ियों को इकट्ठा किया जो बगल में ही रखी हुई थी और आग लगा के चला गया। फिर एक एक दो एक दो एक दो लोग आते रहे। जो कमरे थे उसमें लोग अपना तय, अपनी तैयारी करते रहे, <clears throat> कुछ साज सज्जा करते रहे। बहुत सारे लोगों में वह उतावलापन था समय को लेकर, काफ़ी देर हो रही है और अंधेरा हो रहा है और अभी तक शुरू ही नहीं हुआ है। निर्मल जी ने इन सब चीज़ों के साथ ये कहा कि देखिए हम लोग समय को लेकर कितना चिंतित रहते हैं, जबकि समय किसी की चिंता नहीं करता। हम अपनी चिंता नहीं करते, हम समय की चिंता करते हैं। हम जिसके लिए यहाँ पर आए हैं, हम उसके साथ, उसके स, उसकी समय की घटना के साथ, उसके समय की गति के साथ और उसके समय के चलते रहने के साथ नहीं होना चाहते। उस समय को नहीं देखना चाहते। उस समय में जो लोग हैं, आ रहे हैं, जा रहे हैं और एक काम कर रहे हैं, उसे नहीं देखना चाहते। वे सिर्फ़ इस तरह से देखना चाहते हैं अधिकांश लोग कि बिल्कुल टू द पॉइंट और सीधे-सीधे वो चीज़ें हों, खटके की तरह हों, एक स्विच की तरह हों। जबकि देखना इन इन जगहों से, ऐसी जगहों से हमें देखना यह चाहिए कि हर जगह का और हर समय का और हर आदमी का एक, हर आदमी अपने समय के साथ कैसा व्यवहार करता है, किस तरह से वह अपने समय में रहता है, किस तरह से अपने समय को रचता है।
और कोई भी रचना एक समय की ही रचना होती है कि आप समय के किस रचन, किस ढंग को, किस गति को, किस हलचल को, किस खामोशी को, किस किस गतिहीनता को और किस इंतज़ार को या किस खामोशी को आप रचते हैं। रचना कोई और पृथक चीज़ नहीं होती इससे अलावा। यदि हम समय से काट के चीज़ों को देखते हैं तो रचनाएँ भी हम हमारी समय से कटी हुई होती हैं, क्योंकि हमारी अनुभूति जो है समय से कटी होती है, इसलिए हमारी रचनाएँ भी समय से कटी हुई होती हैं। <clears throat> तो इससे मुझे याद आया कि निर्मल जी के पास आ, काल और कालातीत, ये दो शब्द, समय, काल, कालातीत वगैरह शब्द जो हैं, लगातार अपनी संस्कृति को देखने के सब सब देखने के परिप्रेक्ष्य में आते हैं, रचनाओं को देखने के परिप्रेक्ष्य में आते हैं, कलाओं को देखने के संदर्भ में आते हैं। तो काल और कालातीत जो उनके पास पहले से जिस, जिन शब्दों के साथ वे चल रहे थे और जानने की कोशिश कर रहे थे, उन शब्दों के साथ और उन अनुभूतियों के साथ वहाँ पर उन्होंने एक ये नई बात की थी जो मुझे अभी याद आ रहा है। निर्मल जी स्वायत्तता के पक्षधर थे। बहुत सारे लोगों को लगता है कि वे स्वायत्तता के पक्षधर नहीं थे, लेकिन लगातार उन बातचीत में बस्तर की और बस्तर के लोगों की स्वायत्तता को लेकर वे लगातार बात करते रहे हैं। और स्वायत्तता के संदर्भ में जब भी वे बात करते थे तो कहते थे कि स्वायत्तता संस्कृति की स्वायत्तता के साथ जुड़ी हुई चीज़ है, संस्कृति के साथ जुड़ी हुई चीज़ है। संस्कृति सत्ता के साथ भी जुड़ी हुई है, लेकिन संस्कृति सत्ता से और जब तक स्वायत्त, जब तक, जब जब स्वायत्त रहती है, जब तक स्वायत्त रहती है, तब तक हम उस संस्कृति से अपनी स्वायत्तता को प्राप्त करते हैं। कलाएँ और रचनाएँ भी जो हैं अपनी स्वायत्तताओं को, स्वायत्तता को यहीं से प्राप्त करती हैं, क्योंकि जब भी वह अपनी संस्कृति से, अपने लोगों से, अपनी परंपराओं से नहीं जुड़ी रहेंगी तो स्वायत्तता जो है एक असंबद्ध स्वायत्तता होगी। संबद्ध स्वायत्तता जो है अपने परिवेश, अपनी परंपरा, अपनी संस्कृति से जुड़ाव से ही वह स्वायत्तता हम जो हैं प्राप्त करते हैं और स्वायत्तता को प्राप्त करना पड़ता है हर आदमी को, हर पीढ़ी को स्वायत्तता प्राप्त करना होता है। संस्कृति के साथ, संस्कृति को सत्ताएँ जो हैं हमेशा अपने साथ जोड़ने में लगी रहती हैं, संबद्ध रहती हैं और संस्कृति से कोई ना कोई एक चीज़, कोई ना कोई एक पहलू, कोई ना कोई एक कोई एक तत्व निकाल कर बाहर अपने फ़ायदे के लिए करती हैं। वो जो वह फ़ायदे के लिए करती हैं, वह हमारी जकड़न होती है, पीढ़ियों की जकड़न होती है, उस समय की पीढ़ियों की जकड़न होती है। इसे हम इसके इसे हमें बहुत ध्यान से देखना चाहिए। आमतौर पर यह लगता है कि वे जो आमतौर पर उनके बारे में यह धारणा है कि भारतीयता की बात करते हुए वे हिंदू संस्कृति की तक ही चले जाते हैं या हिंदू संस्कृति के साथ हिंदू संस्कृति में मर्ज हो जाते हैं या हिंदू संस्कृति की ओर मुखातिब होते हैं। जबकि सिर्फ और यही ऐसा नहीं है, इतना ही नहीं है। हिंदू संस्कृति के प्रति जो एक भारतीय संस्कृति का मुख्य हिस्सा है, उसके प्रति उनका आग्रह और लगाव रहा है, जो बिल्कुल छिपा हुआ नहीं है और उसके बारे में वह उन्होंने खुलकर बोला है। लेकिन आदिवासी संस्कृति के बारे में भी उन्होंने लगातार बात की है और बस्तर के दरमियान भी उन्होंने यह बात की है। बारसूर एक जगह है बस्तर में जहाँ पे बाजार लगा हुआ था और हम सभी लोग उस बाजार में गए हुए थे। बाजार में जाने का एक कारण यह था कि बाजार कहीं का भी बाजार जो है, हम कहीं भी जाते हैं किसी भी शहर में, अपने देश के शहर में या विदेश के शहरों में, तो हम बाजार जाते हैं। यह मनुष्य का मालूम नहीं कि, कितना स्वाभाविक प्राकृतिक या प्राकृतिक कार्य है कि वह बाजार ज़रूर जाता है। आजकल वह मॉल में जाता है, वह अपने देश में हो या कहीं भी विदेश में हो, तो बाजार जाना ही उस जो है उस उस जगह पे जाना भी कई बार होता है। तो हम भी बा बारसूर गए हुए थे, हम कई बाजार गए बाजार गए थे जहाँ पे वो बाजार लगते हैं, बस्तर के बाजार लगते हैं, वहाँ हम कई बाजार गए थे। उसमें एक जगह बारसूर है, वहाँ भी गए थे क्योंकि वहाँ पे स्थापत्य के रूप में और पुरातात्विक दृष्टिकोण से भी वह जगह काफ़ी महत्वपूर्ण जगह है और बाजार का दिन तो था ही। सभी लोग जो हैं पेड़ों के नीचे और बाज़ार में जाकर आदमी इतनी बड़ी दुकानें और बाज़ार तो होते नहीं और इतने सारे लोग तो होते नहीं। बाज़ार के में उस समय मुर्गे की लड़ाई हुआ करती थी, जहाँ पे लोग एक तरह से मुर्गे की लड़ाई में जो पैसे लगाना और जीतने का काम है, वो होता था। और बाज़ार में लोग एक दूसरे से मिलने-जुलने आते थे और उनके पास जो भी किलो, आधा किलो, दो किलो उनके घर का सामान है, उत्पादन है, जंगल से जो उन्होंने एकत्र किया है, उसे बेचने और खरीदने आते थे। बाज़ार का मतलब सिर्फ़ इतना ही होता था। खूब हुआ तो पान, बहुत बड़ा काम किया तो पान खा लिया और अपने ही घरों से मंद जो महुए की शराब जिसे मंद कहा जाता था, वे लेकर आते थे, हड़िया और सल्फी और लेकर आते थे। हड़िया एक पेय पदार्थ है जो आ, मिट्टी की हांडी में ही उस बनाई जाती थी, वहाँ से हड़िया नाम पड़ा। वह एक तरह से पेट और बाकी पेट के लिए और स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छी चीज़ है, पौष्टिक चीज़ भी है। उसमें जड़ी बूटियाँ मिलाकर बनाई जाती हैं, इसलिए वह पौष्टिक चीज़ भी है। बहुत सारे उदर संबंधी विकारों को वह दूर भी करती है, पर उसमें नशा भी है और लगभग बियर के बराबर की नशा है। सल्फी में भी वैसा ही है, जैसे अन्य जगहों के लोग, सल्फी भी एक पेड़ है, एक पेड़ से जो बूंद बूंद करके एक एक पात्र में एकत्र होता है रस, उसको भी सल्फी ही कहते हैं। उसे लेकर तो सल्फी, हड़िया और मंद लेकर लोग बाजारों में जाते हैं और लोगों से मिलने जुल जुलने के साथ और उस सगे संबंध जो पाँच दस गाँव के लोग होते हैं, मिलने के जुलने के साथ फिर उनके साथ बैठते हैं और एक दूसरे को अपने लाए हुए पेय पदार्थ के साथ एक दूसरे का स्वागत करते हैं, सत्कार करते हैं। घंटे दो घंटे जो है अलग अलग ग्रुप में अलग अलग सगे संबंधियों के साथ बैठते हैं। बाज़ार से लौटते तक भी जब वो चीज़ें बची बची रह जाती हैं बिक्री से या दूसरों के स्वागत से बची रह जाती हैं, तो वह भी जो है रास्ते में भी कहीं कहीं बैठकर, ग्रुप में बैठकर लोग पीते रहते थे। तो हम सब युवा थे, निर्मल जी भी युवा थे, पचास बावन तिरपन वर्ष की उम्र थी उनकी। बियर के वे शौकीन थे, जिन्होंने चिड़ों पर चांदनी पढ़ा है, वह बियर के प्रति उनके लगाव को समझ सकता है। और बियर डेढ़ इंच ऊपर जो जिसने पढ़ा होगा उसे और भी कुछ अनुभूतियाँ हो सकती हैं। तो लगभग बस्तर के पूरे पूरी यात्रा में वह ग्रुप जो है निर्मल जी की शब्दावली में कहें तो डेढ़ इंच ऊपर या डेढ़ इंच ऊपर से नीचे, जहाँ जो डेढ़ इंच ऊपर हो जाते थे उस नीचे होते थे, या डेढ़ इंच ऊपर होने की प्रक्रिया में होते थे, या डेढ़ इंच के पास बने रहते थे। डेढ़ इंच के पास बने रहना सल्फी या मंद या हड़िया पीकर, यह एक बहुत बड़ी चीज़ थी, क्योंकि इसके बारे में लगातार चर्चा होती थी कि डेढ़ इंच ही रहना है, डेढ़ इंच से ऊपर नहीं रहना है, जिसे लेकर निर्मल जी काफ़ी जो जब भी कोई जो उसमें ग्रुप के तमाम लोग जो हैं इस तरह की उनको सुनाते हुए बात करते थे तो वे काफ़ी मुदित होते थे निर्मल जी इसको लेकर। तो खैर वहाँ पे बारसूर में उस पूरी आदिवासी संस्कृति को जो, क्योंकि बाजार संस्कृति का एक महत्वपूर्ण हिस्सा होता है, आप वहाँ पे लोगों को उनके वास्तविक रूप में देख सकते हैं, उनके खाद्य पदार्थ से लेकर पेय पदार्थ तक, उनके पहनावे तक, उनके आचार विचार, बोलचाल, बैठकी, आना जाना, सभी कुछ संबंधों को भी। और बस्तर में तो उन संबंधों को बहुत अधिक और बहुत ज़्यादा देखा जा सकता है, क्योंकि वहाँ का बाज़ार और ख़ास तौर से उस समय का बाज़ार व्यापारिक कार्यों के लिए सिर्फ व्यापार नहीं था, बल्कि एक मिलने जुलने का साप्ताहिक अवसर के रूप में भी बाजार था, और जो बहुत कम ज़रूरतें होती थीं उनको लेने देने का की जगहें थीं। बारसूर में मूर्तियां थीं, जो जिन मूर्तियों को और दो मंदिर जिसका स्थापत्य स्थापत्य दक्षिण के मंदिरों की तरफ था, और बारसूर के गांव में ही जो मूर्तियां थीं, जब मंदिर के पास हम लोग रुके हुए थे और सब लोग बैठे हुए थे, गर्मी लगभग गर्मी थी, थोड़ा बहुत पसीना भी सबको आ रहा था, और हड़िया और या सल्फी या उसका लोग आस्वाद भी ले रहे थे, उसको एंजॉय भी कर रहे थे। लेकिन हम निर्मल जी और ज्योति भाई एक जगह बैठे हुए थे। निर्मल जी ने घड़े पे घड़े लाते हुए या तसला जो होता है एल्युमिनियम का उसको लाते हुए या लौकी की का तुम्बा होता है जिसमें सल्फी भरी होती है या मंद भरा होता है, उसको लाते हुए उन्होंने देखा तो उन्होंने कहा कि नवल जी यह तो समय है। तो हमने कहा कि हाँ समय है। हम लोगों ने भी वहाँ पे वो सब काम कर रहे थे, सल्फी पीने का, मंद चखने का। और तब निर्मल जी ने कहा कि यह स्थापत्य दक्षिण की ओर से यहाँ क्यों आया होगा, <clears throat> जिसकी जानकारी मुझे नहीं थी। मैंने खुद ही उनसे जानना चाहा कि यह क्यों आया होगा। एक तो यह है कि हो सकता है दक्षिण का यहाँ प्रभाव हो, यह आज मध्य प्रदेश का हिस्सा है, लेकिन मध्य प्रदेश बनने के पहले मध्य प्रदेश का हिस्सा नहीं था बस्तर नाम, बस्तर छत्तीसगढ़ में जरूर था, जो छत्तीसगढ़ लेकिन मध्य प्रदेश का एक की का एक भूभाग हुआ करता था उस समय, अलग राज्य नहीं हुआ करता था। <clears throat> Bastar से जुड़े हुए आंध्रा और उड़ीसा और महाराष्ट्र के बॉर्डर थे। ये सब बातें होती रही तो हमने कहा कि यहाँ पे कुछ जगहों पे और थोड़ा आप यदि अंदर चलेंगे तो आ, कुछ ऐसी मूर्तियां हैं जो कंकाल की तरह हैं, जिसे लोग तांत्रिक मूर्तियों के रूप में देखते हैं। हम लोग मूर्तियों के पास गए, तांत्रिक मूर्तियों को जो उस समय बहुत सारी थी, जगह जगह थी, और एक जगह पेड़ों के नीचे और कई जगहों पे गांव वालों ने ही मिलकर इकट्ठा कर दिया था। आज वे कहाँ हैं और किस स्थिति में है मुझे नहीं पता है। हाँ, उन कंकाल के रूप में, हड्डियों के रूप में जो कुछ जो मूर्तियां थीं उन्हें देखकर वे काफी अभिभूत थे। उन्होंने कहा कि इस तरह की मूर्ति मैंने पहले कभी नहीं देखी है। इसमें मनुष्य का सौंदर्य भी है और मनुष्य के सौंदर्य की अनुपस्थिति भी है, दोनों चीजें हैं। एक जीवित मनुष्य के नहीं होने का, उसके भाव के नहीं होने का भी यहाँ पे एक सौंदर्य है, लेकिन यह कंकाल की तरह ही सिर्फ नहीं है और कंकाल से कुछ और भी अधिक अर्थ दे रहा है। ये सब बात हो रही थी। उसी दिन वहाँ पर बारसूर वाले दिन पे ही कारंत जी का वहाँ पे आगमन हुआ था। फिर कारंत जी आ गए और फिर रंगमंडल के बाकी सभी लोग उन मूर्तियों को देखते रहे, आते जाते रहे। बारसूर के अलावा एक जगह की मुझे और याद आ रही है, एक जगह की बात, मड़का बेड़ा की जगह। मड़का बेड़ा जो है अबूझमाड़ के पास की जगह है, लेकिन नारायणपुर की तरफ से जो अबूझमाड़ के रास्ते होते हैं, वो अबूझमाड़ जाने के वो कई रास्ते हैं। नारायणपुर से भी है, मड़का बेड़ा से भी है और छोटे डोंगर से भी है। इन सब के बीच में उधर का दंतेवाड़ा के बीच में उधर उधर का दंतेवाड़ा जो जगह है उस उसके और इसके बीच की जगहें जो हैं वो अबूझमाड़ की जगहें हैं। <clears throat> दंतेवाड़ा का भी और कोंडागांव के भी कुछ दो तीन चीज़ें मैं बताऊंगा और उसके बाद इन दो तीन जगहों के बाद मैं अपनी बात खत्म करूंगा। तो दं मड़का बेड़ा जो है ओरछा के पास की जगह है और जब हम मड़का बेड़ा जा रहे, मड़का बेड़ा में रुके हुए थे, वहाँ पे भी वहाँ पे ककसाड़ मड़का बेड़ा से अंदर जो ओरछा के और जो अबूझमाड़ के और करीब, मतलब मड़का बेड़ा और अबूझमाड़ के बीच की जगह, जो मड़का बेड़ा मेन रोड के पास गांव बसा हुआ था, वहाँ से लगभग तीन चार किलोमीटर अंदर उस मड़का बेड़ा के पास के गांव में हम लोग गए हुए थे। दिन का समय था और <coughs> तो मड़का बेड़ा वाली जगह पर जब हम गए हुए थे <coughs> गए हुए थे तो ककसाड़ एक जो वहाँ पे मेला मड़ई वाली जगह, ककसाड़ एक नृत्य का भी नाम है, वहाँ पे हुआ था उस गांव में, खेतों पगडंडियों जंगलों से होते हुए जब हम हम वहाँ गए थे तो मड़का बेड़ा में दोपहर का समय था और जब कहीं पे भी जब इस तरह की मे, का मेला होता है जो दस पाँच या दस गांवों के बीच एस ये जगहें होती हैं और हर जगह के देवता और हर जगह के सिरहा गुनिया उस जगह <clears throat> पे एकत्र होते हैं। सिरिया गुना सिरिया सिरहा गुनिया वगैरह एकत्र होते हैं। और वहाँ के आंगा देव भी उन जगहों पे कई बार आते हैं। इन जगहों पे उन आठ दस जगह के गांव के लोग एकत्र होते हैं और एक लगभग दिन भर जो है वह सिरहा गुनिया द्वारा जो है <clears throat> अपने देवताओं के साथ कुछ न कुछ गतिविधियां होती रहती हैं।
होती रहती हैं। वहाँ पर हम और निर्मल जी एक पेड़ के पास बैठे हुए थे, बाकी लोग तितर-बितर थे और अलग-अलग जगहों से उन जग, उस एक घेरे को में जो भी घटनाएँ और गतिविधियाँ हो रही थी उसे देख रहे थे। बेलगुर बगल में ही <coughs> बैठा था और देखते-देखते अचानक हम लोग जो हैं किसी पता नहीं किस ज्योति भाई जो हैं फोटोग्राफ्स ले रहे थे बहुत सारे। देखते-देखते हम लोग पता नहीं किस चीज़ में खो गए थे और चूँकि कई सिरहा और कई गुनिया होते हैं कई गाँव की और कई तरह की गतिविधियाँ होती हैं और लगभग हर आदमी के पास के कंधे पे कुल्हाड़ी, फरसा या इस तरह के अस्त्र, तीर, धनुष वगैरह हुआ ही करते थे, होते ही हैं। इसके साथ ही वे ऐसी जगहों पे या बाजार जैसी जगहों पे <clears throat> जाते थे, जाते हैं। अच्छा, चूँकि वह ओरछा, चूँकि वह मड़का मड़का बेड़ा और अबूझमाड़ के बीच की जगह थी और शहर से या शहर से उसका काफ़ी <coughs> दूर और कम दूर जगह थी वो, तो वहाँ पे के लोगों का और वहाँ पे आए हुए लोग जो हैं कुछ जो अबूझमाड़ की तरफ से भी आ गए थे, तो वे शहर के और शहर के लोगों को भी, जो भोपाल के लोग शहर के थोड़े और भी भिन्न दिख रहे थे, कोंडागांव के आसपास के शहर के रहने वाले लोगों से भी थोड़े भिन्न दिख रहे थे। और चूँकि रंगकर्मी थे और रंगकर्मियों के वस्त्र विन्यास थोड़े से और भी भिन्न होते हैं। अचानक एक सिरहा गुनिया दो एक साथ होते हुए आए, जो है आए और उसमें से एक ने, हम लोग किसी दूसरे जगह के तरफ के एक कोण के कोने के सिरहा गुनिया को देख रहे थे और वे आए और उन्होंने अपनी कुल्हाड़ी चलाई। बगल में बेलगुर बैठे हुए थे और वो आते हुए देख रहे थे और अचानक जो है उन्होंने आ, आ, कुछ तेज सी आवाज सी बोली, जो बाद में मुझे समझ में आया, आ, वह शब्द था ओहबे, कहा उन्होंने। और फिर सिरहा गुनिया जैसे कि उस आए पेड़ पे वो उनकी कुल्हाड़ी लगी जो हम लोगों के बगल के <clears throat> बिल्कुल करीब ही। हम लोग उससे दहशत में आ गए, क्योंकि यदि पता नहीं यदि वह आवाज़ नहीं दिया होता या तो क्या कुछ नहीं कह सकते थे क्या हो सकता था। तो उसके बाद थोड़ी सी बहुत कम लोगों को यह बताया भी गया और बेलगुर ने अपने लोगों को बताया और एक दो लोगों को बताया गया और कहा गया कि यहाँ से जितनी जल्दी अब निकल चलें उतना ज़्यादा अच्छा है। <clears throat> निर्मल जी इस घटना को लेकर काफ़ी देर तक बात करते रहे। उन्होंने कहा कि क्या वे, क्या वह कुल्हाड़ी हम लोगों पे चला रहा था या चलाना चाहता था जो पेड़ पे लगा? क्या हम लोग हट गए? क्या वह अपनी उपस्थिति दर्ज करना चाहता था, दिखाना चाहता था, बताना चाहता था कि हमारे पास यह भी एक भाव है? या क्या हम बाहरी थे, उनसे भिन्न थे, उनकी संस्कृति से भिन्न थे और वह उस आदिवासी संस्कृति के प्रति हम एक दर्शक के रूप में थे, एक दर्शक के रूप में थे जिससे हमारा ज़्यादा संबंध अन्य लोगों का, वहाँ पे उपस्थित लोगों का जैसा संबंध है वैसा हमारा नहीं था, उसका प्रतिकार था या क्या था? ऐसी बहुत सारी बातें जो हैं वो लगातार करते रहे। जब तक हम लोग मड़का बेड़ा पहुँच नहीं गए। मड़का बेड़ा पहुँचने के बाद शाम को, या तो शाम को जो खाना जो पहले मड़का बेड़ा में ही रात गुजारने का था और खाने का था, उसे मड़का बेड़ा का सरपंच जो है वो फिर मड़का बेड़ा में ही कर लिया था। वह एक बहुत अच्छा बड़ा कलाकार भी था। आग के पास रात में हम लोग बैठे हुए थे। आसपास के गांव के भी बहुत सारे लोग बैठे हुए थे। आग जल रही थी। एक बहुत छोटी सी लड़की, चार पाँच साल उम्र होगी। जाहिर है कि बस्तर में लोगों के पास कम कपड़े हुआ करते थे, कम कपड़े पहनते थे, बच्चों के पास भी। हम लोगों के पास अपनी चादरें या अपनी कुछ स्वेटर या ऐसी चीज़ें थीं। निर्मल जी भी एक चादर ओढ़े हुए थे, आग के पास बैठे हुए थे। देख रहा था कि बहुत देर तक वह बच्ची जो है, वह छोटी सी लड़की जो चार पाँच साल की थी, वह निर्मल जी को देख रही थी और निर्मल जी बहुत देर से उसको देख रहे थे। <clears throat> ऐसा लग रहा था कि जैसे बाकी चीज़ें वहाँ पे कहीं कुछ और नहीं है। उन दोनों के देखने में वे दोनों को एक दूसरे को बार-बार देखना उनका जो है बहुत बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा था।
थोड़ी देर बाद वह लड़की जो है निर्मल जी के पास आई। निर्मल जी को ऐसा लगा जैसे कि उसे ठंड लग रही हो। उस उन, फिर निर्मल जी के पास सट के बैठी। फिर निर्मल जी ने जब वह सट के बैठी तो फिर उसको उस इशारे से कहा कि चादर के अंदर चादर लेना है, ठंड लग रही है। वो आई और वो पूरी शाम जब तक भोजन का समय नहीं हुआ तब तक वे दोनों उसी तरह से आग के पास बैठे रहे। <clears throat> ऐसा लग रहा था कि जैसे तो वे एक दोनों दोनों एक दूसरे के साथ तो हैं, पर एक दूसरे के पास नहीं है। एक साथ होकर भी दोनों जैसे एक दूसरे को देख रहे थे, ठीक वैसे एक दूसरे को नहीं देख रहे थे, बल्कि दोनों दो भिन्न दिशाओं में दो चीज़ें देख रहे थे लगातार। और यह एक एक ऐसा समय था, ऐसी था कि जब दोनों अलग-अलग थे तब तो एक दूसरे को देख रहे थे, और जब दोनों एक साथ हो गए, एक चादर में बैठे हुए रहे, तो दोनों दो भिन्न दिशाओं की ओर देख रहे थे। देखने का यह ढंग भी निर्मल जी के का जो है मैंने पहली बार <coughs> इस तरह देखा, और इस देखने पे भी मैंने उनसे जब बात की तब उन्होंने कहा कि जब आप किसी जिसके साथ होते हैं, अक्सर यह होता है कि आप जिसके साथ होते हैं कि आप उसे देख नहीं रहे होते, देख नहीं रहे होते हैं, आप उसके साथ होते हैं, उसको महसूस कर रहे होते हैं, वह आपके पास होता है, वह आपके साथ होता है, इसलिए वह उस तरह पास नहीं होता है जैसे दूर से दूर का आदमी अपने पास नजर आता है। जब वह अपने साथ होता है तो वह इतना पास होता है और वह इतना परस्पर हो जाता है कि साथ और दूर से पास के होने का अंतर जो है मिट जाता है। तो शायद उस समय आ, हमारा यह मनोभाव होगा और हो सकता है वह लड़की भी इसी मनोभाव में होगी। <clears throat> तो दंतेवाड़ा की अभी याद आई तो दंतेवाड़ा और कोंडागांव की दो बातों को मैं और बताना चाहूँगा। <clears throat> उस समय दंतेवाड़ा जो है, आजकल शायद दंतेवाड़ा जिला है, उस समय संभवतः तहसील हुआ करती थी, उस वह जगह दंतेवाड़ा। उस समय शाम के बाद दंतेवाड़ा से आगे गाड़ियाँ नहीं जाती थी। कोटा, कोंटा, कटे कल्याण की ओर जो सड़क जाती है दंतेवाड़ा से। गीदम से चलकर अधिक से अधिक गीतम दंतेवाड़ा तक गाड़ियाँ जो है रुक जाती थी शाम तक। और शाम के उधर जाने को लेकर जो है <clears throat> गाड़ी वालों में एक डर या भय या एक संशय की भावना होती थी। और दंतेवाड़ा का बस स्टैंड जो है, बहुत छोटा टपरी वाला झोपड़ी वाला बस स्टैंड था। जो शाम के पाँच छः बजे तक ही वहाँ पे दुकानें होती थीं। लकड़ी जलती रहती थी उन दुकानों में। और मुश्किल से दो या तीन ही दुकानें थीं और सब कच्ची थी, झोपड़ी वाली थी, घास फूस वाली थी, लकड़ी वाली थी। कोई कोई इससे अलग और भिन्न दुकानें वहाँ पे नहीं हुआ करती थी। दंतेवाड़ा जब हम लोग पहुँचे थे तो खाने को लेकर यह हुआ कि भोजन कहाँ किया जाए। तो दंतेवाड़ा जगदलपुर से दंतेवाड़ा पहुँचते समय दंतेवाड़ा के एक किलोमीटर पहले ही एक बाँस की खपाचियों से बनाए हुए एक नया ताज़ा एक होटल खुला था। उतना बड़ा होटल जो है वह दंतेवाड़ा बस स्टैंड पे भी नहीं था। खाना वहीं पे होता था। वहाँ पे रोटी, चावल, दाल सभी चीज़ें <clears throat> मिल जाती थी और सबसे बड़ी चीज़ थी कि वहाँ पे उस समय पापड़ भी खाने में वह देता था। उस जगह की याद इसलिए है कि शायद जयंत ने या जावेद भाई ने शुरुआत में किसने कविता लिखी थी यह याद नहीं आ रहा। पर एक पंद्रह बीस पेज की किताब कॉपी पे एक कविता जयंत ने या जावेद भाई ने शुरुआत में जिसने भी लिखी हो, वो लिखी और आ, कुछ अलग जी से संबंधित वह कविता थी और उनके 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 बोलने के ढंग और जिस तरह से वो लोगों को काबू करते थे उसको लेकर कविता थी। और फिर उसके साथ भोजन को लेकर वहाँ पे जो भोजन मिल रहा है दंतेवाड़ा में, एक होटल खुल गया है, उसको लेकर वह कविता थी। फिर उस कविता को लिखने का जो जो भी आता गया उसमें पाँच लाइन या दस लाइन की कविता लिखता ही चला गया। बहुत सारे लोग रंगमंडल के जो रंगकर्मी थे उसमें वे कवि हो गए थे और कुछ कविताएँ बहुत अच्छी कविताएँ थीं, उसे रखना चाहिए था। वो शायद कब जावेद भाई के पास रही होंगी या मेरे पास रही होंगी, मुझे ठीक से याद नहीं है, लेकिन इन दिनों तो मेरे पास वो नहीं है।
तो एक तो उन कविताओं के कारण वो जगह याद है, भोजन के कारण याद है और तीसरी जो सब लोग वहाँ पे सबको याद होगा कि आंवले का जूस, रस जो है निकाल कर पाँच रुपए में एक बोतल मिलता था। एक बड़े बोतल जो एक लीटर का बोतल होता है उसमें। निर्मल जी ने यह कहा था कि हाँ, कभी हमारा वश होता तो हम ऐसी ही जगहों पे होते <clears throat> जहाँ पर हो सकता है क्योंकि बहुत सारी जगहों पे हम गए थे, जैसे बेलकुर के घर में ही हम गए थे, नृत्य जब नृत्य वगैरह एक तरफ़ हो रहा था तो उनकी पत्नी सालों ने सालों ने असल में बुलाया था घर पे और बेलगुर जो है अचानक आया मेरे पास और कहा कि तुम और तुम्हारे साथ एक दो लोग जो हैं उनको ले लो। वो निर्मल जी को उस तरह से नहीं जानता था। हमने कहा कि निर्मल जी को, ज्योति भाई को ले लिया जाए, तो उन्होंने कहा कि हाँ हाँ ले लो। हम तीनों वहाँ पे पहुँचे थे और सालों ने हम लोगों को <clears throat> मंद मंगवा के रखा था जो हम लोग वहाँ पे पिए थे। तो इस तरह से कहीं भी, भी, भी कहीं भी किसी जगह जाते थे, किसी के घर या गाँव या किसी बाज़ार में, तो बहुत सारे लोग जो हैं कुछ न कुछ ऐसी चीज़ें किसी न किसी को मुफ़्त में या स्वाद के लिए या टेस्ट के लिए दे देते थे। उन कारणों से और सालों के ही घर पे ऊपर जब उन्होंने एक देखा एक जगह पे एक पत्ते में रखा हुआ कुछ सामान, तो उन्होंने कहा कि ये क्या है? तो ये बताया गया कि वो खाने का सामान है और जो खाना बच जाता है अभी दिन का या रात का, तो दिन में या रात में उसको पत्ते में बाँध के रख देते हैं। फिर उन्होंने पूछा कि यह किसके लिए है? तो उन्होंने कहा कि किसी के लिए भी, जो भी आए दरवाज़ा खोले और दरवाज़ा खोलकर जो अंदर आया और जिसे भूख लगी हो और घर में कोई ना हो तो भी वह यदि वो खाना देख रहा है कि वहाँ रखा है, वो जानता है कि उसमें रखा है तो खाना ही है, पत्ते के दोने में रखा है तो खाना ही है, निकाल के वो अपने हिसाब से, अपने इच्छा, अपनी मर्ज़ी के हिसाब से खाएगा, वो चला जाएगा। तो <clears throat> खाने को लेकर जो इस तरह की चीज़ें थीं कि कोई भी कहीं भी किसी का भी खाना किसी की जगह से ले सकता है। मांगना खाने का नहीं होता था, खाना मिलता था, खाना मिल जाता था। घरों में, किसी भी घर में, पूरे गाँव में ताले नहीं लगते थे।
तो स्वायत्तता और संस्कृति को लेकर कहा कि संस्कृति इतनी स्वायत्तता हमें देती है। जीवन, आचार, विचार, व्यवहार इतनी हमें स्वायत्तता देती है। हम एक ऐसे स्वायत्त जगह पे कभी हमारा अवश्य हुआ तो हम रहना चाहेंगे, जहाँ पे बिना मांगे हमें भोजन भी मिल जाए, हम किसी को भोजन दे भी दें और किसी को से भोजन प्राप्त भी कर लें। जब हम कहीं जाएँ तो भोजन हमें मांगना ना पड़े, बल्कि भोजन यदि वहाँ पर है तो खुद चलकर हमारे पास आए। पीने की चीज़ें जो हैं वो चलकर हमारे पास आए, हमें मांगना ना पड़े, जो कि वहाँ के बारे में देखते हुए और बात करते हुए उनको ये समझ में आ गया था कि जहाँ भी मंद है या सल्फी का पेड़ है या जगहें हैं, वहाँ पे उस घर के अलावा बाकी आसपास के या उसके दूसरे जगहों से आने जाने वाले रिश्तेदार वगैरह रुकते थे और खाते पीते थे। तो वो एक ऐसी संपूर्ण जगह, एक स्वायत्त जगह की उनकी इच्छा थी जहाँ पे ऐसी जगहें हों, ऐसी जगहें हों और ऐसी जगहों पे जीवन हो। ये उनकी एक इच्छा थी जो उन्होंने बातचीत में बात की थी। वे स्मृति और विस्मृति की लगातार चर्चा करते थे। उनके, उनकी उनकी रचनाओं में भी आप स्मृतियाँ भी देखेंगे और विस्मृतियाँ भी देखेंगे। उनके ढंग में स्मृति और विस्मृति का रहना और वहाँ तक आना जाना जो है ये लगातार रहा है। तो स्मृति से उनका आशय सिर्फ यह नहीं था जिस आशय, जिस साहित्यिक और दार्शनिक अर्थों में हम स्मृतियों को लेते हैं। ज़ाहिर है कि उनकी रचनाओं में उन साहित्यिक और दार्शनिक अर्थों में ही स्मृतियाँ उनके पास आती हैं। लेकिन कोंडागांव में एक दिन का भोजन था और कोंडागांव भी एक छोटा सा बस स्टैंड था जहाँ पे दो तीन खाने की होटलें थीं, जिस पे कहने पे पंद्रह बीस लोगों का खाना बन जाता था और बाकी छोटी मोटी चाय की दुकानें थीं, वो भी झोपड़ी की तरह थी। लेकिन खाने की एक दो दुकानें जो हैं जिसमें टेबल कुर्सियाँ भी थीं, <clears throat> ऐसी जगह थी। जब सब लोग खाने बैठ गए और इंतजार हो रहा था कि निर्मल जी कहाँ हैं, निर्मल जी कहाँ हैं, निर्मल जी आ नहीं रहे हैं।
हम निर्मल जी, हम ज्योति भाई और बहुत सारे लोग, अलख जी, बाकी लोग रुके हुए थे। आलोक, जावेद भाई चारों तरफ़ देख रहे थे कि निर्मल जी किधर हैं। ज्योति भाई भी देख रहे थे कि वे आए तो भोजन करें। तो निर्मल जी उस दोपहर की गर्मी में तमतमाए हुए चेहरे के साथ हाथ में कोई एक सामान लेते हुए चलते हुए आ, आते हुए दिखे। लोगों ने पूछा यह क्या है? तो उन्होंने कहा कि दही। <laughs> तो ज्योति भाई समझ गए क्योंकि अक्सर हम जो है उस समय भोजन में दही उस समय मेरा खाना प्रिय चीज़ हुआ कर प्रिय वस्तु था दही खाना। और दही के प्रति निर्मल जी की जो ने कहा कि हम हमारे साथ भी इसका दही के साथ बहुत लगाव रहा है, लेकिन धीरे धीरे करके वो छूटता गया या कम होता गया या नियमितता उसमें नहीं रही। लेकिन आपके भोजन के साथ दही की अपेक्षा को देखकर वह फिर से मेरे भीतर फिर से उसी तरह से दही की यादें आ गई हैं, स्मृतियाँ आ गई हैं। और अब मुझे लगता है कि आपके बहाने ही सही वह स्मृति आ रही है और चलिए हम लोग दही के साथ भोजन करते हैं। निर्मल जी की ने ये कहा कि स्मृति उसी के साथ बात होती रही तो उन्होंने कहा कि स्मृति जो है सिर्फ़ दूरस्थ स्मृतियाँ ही नहीं होती हैं, स्मृतियाँ बहुत निकटस्थ होती हैं और जब तक हम स्मृतियों को अपने निकट बनाए रखते हैं तब तक स्मृति हमारे जीवन का हिस्सा होता है। और जब हम स्मृति को छोड़ देते हैं, वह इतना दूर का होता है, वह दूरस्थ हो जाता है, तो उसे हमें ढूंढना पड़ता है, उस उसके पास हमें जाना पड़ता है, उसके लिए प्रयत्न करना पड़ता है। तो अक्सर आदमी को चूँकि आदमी अपनी स्मृतियों को, छोटी-छोटी बातों को, छोटे-छोटी स्मृतियों को अपने दिनचर्या में, अपने आचरण में एक दूसरे के प्रति देने और लेने के भाव में यदि उसको रखे, उस उसकी आवश्यकता, उसकी ज़रूरत, उसके स्वाद के हिसाब से भी यदि रखे, तो वह स्मृति अपने जीवन का हिस्सा होता है। वह वही समृद्धि होती है जो बाद में कभी हमें काम आती है। बस्तर से जब हम लौट रहे थे, एक गाड़ी, रात का समय था, बस्तर से लौटते समय एक ही सीट पे हम और निर्मल जी बैठे हुए थे।
खिड़की से चाँद का टुकड़ा दिख रहा था लगातार, चूँकि कहीं कोई रोशनी नहीं थी, बस में भी रोशनी नहीं थी और चारों ओर अंधेरा, जंगलों का अंधेरे के बीच पर चाँद दिखता था और जहाँ जहाँ पेड़ खम होते थे वहाँ वहाँ पे चाँद अधिक दिखता था। तो चाँद लगातार साथ चल भी रहा था और दिख भी रहा था, तो उसको हम लोग लगातार देख रहे थे। और एक एक अच्छी ऐसी ठंड जिसको जिसकी आदमी कल्पना करता है, जिसे महसूस करने की कल्पना करता है, जिसके साथ चलने और यात्रा करने की कल्पना करता है, उस <coughs> उस तरह का वो समय था। हमने निर्मल जी से पूछा कि निर्मल जी एक आध दो वाक्यों में आप बताएँ कि, या ज़्यादा मन हो तो ज़्यादा बताएँ कि बाकी चीज़ों के बारे में ही बताएँ और गरीबी के बारे में बताएँ कि यहाँ पे जो इतनी गरीबी है उसके बारे में आप क्या सोच रहे हैं, सोचा इस बीच या क्या लगा आपको, कैसा लगा? तो उन्होंने सिर्फ एक वाक्य कहा, यहाँ बहुत पवित्र गरीबी है, यहाँ की गरीबी बहुत पवित्र है। पवित्र गरीबी का युग्म मेरे लिए बिल्कुल नया उस समय भी था और आज भी है, और इनके अर्थों को आज तक मैं ढूंढ नहीं पाया हूँ, खोज नहीं पाया हूँ, जानना चाहता हूँ। कई बार कई तरह से जान चुका हूँ, लेकिन हर बार यह अधूरा सा ही रहा, अधूरा सा ही लगा कि पवित्र गरीबी किसे कहना चाहिए, कैसे कहना चाहिए, किन चीज़ों के लिए कहना चाहिए और इससे निर्मल जी का क्या आशय था। बहरहाल मेरे ख्याल से एक घंटे से ऊपर और काफ़ी ऊपर हो चुका है, तो आज का यह तो जो स्मृतियाँ थीं थोड़ी बहुत जो मैं आपसे शेयर कर पाया हूँगा और उसमें से निर्मल जी के कुछ व्यक्तित्व और उनके और कुछ पहलुओं के बारे में यदि थोड़ी बहुत भी मैं कुछ रख पाया होऊँगा तो ये अच्छी अच्छी बात है मेरे लिए भी, ताकि दूसरे लोगों को भी थोड़ा सा उनके बारे में ये एक भिन्न तरह की चीज़ें हैं और एक ख़ास तरह की जगह जो बस्तर की यात्रा के समय उनके उनकी गतिविधियाँ, उनकी सोच, उनके कल्पनाएँ वगैरह के बारे में जो है वो यदि मैं बता पाने में समर्थ हो पाया होऊँगा तो मेरे लिए यह थोड़ा सा संतोष का विषय होगा। मैं जनसुलभ प्रकाशन का बहुत आभारी हूँ कि उन्होंने थोड़ा ज़ोर देकर मुझे यहाँ बुलाया। एक दो बार पहले भी एक दो तिथियाँ टली और इन तिथियों को टलने के बाद <coughs> आज मैं उपस्थित हो पाया। तो बहुत बहुत धन्यवाद, आप सभी का आभार। नमस्कार। सोमित।